हेलो एबरीबान आच्छा बब बना मागे जैलो गाजर आलू मडर की सबजी सबसे पहले हम कडाई में ओइल एड़ करेंगे सरसुका ओइल जो सेथ के लिए बहुत अच्छा होता है ओईल को हम अच्छे से गर्म होने के लिए शूड़ देंगे और जब हमारा अच्छे से गर पेस्ट अच्छे से मेक करेंगे इसको ब्राउन होने तक हरका ब्राउन करेंगे इसको पकाएंगे लसन आद्रक हमारा अच्छे से ब्राउन हो गया अब हम इसमें एड़ करेंगे गरीन मेर्च और प्याज दोनों मेक करेंगे हम इसमें अब अच्छे से मेक कर लेंगे प्याज को हम तब तक मेक करेंगे जब तक इसमें अच्छे से खुश्बू ना ने लग जाए अच्छे से खुश्टे से करें जच्छी एड़ करेंगे श क्वेश्ची से से मेल PAT explains पर आर को सिर्म प्यान अच्छे... कर दो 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 अ कर दो चर दो है हमारा प्याज ब्राउन हो गया हरका इसकी खुश्बू भी आने लग गई अब हम इसमें सिर्फ नम्क डालेंगे और कोई मिस्टाला एड नहीं करेंगे अब सिर्फ हमने नम्क डालना है सिर्फ नम्क डालेंगे अब इसमें हम सब्च्ट डालेंगे हमारी गाजरो और मटर आलू की इसको एड करने के बाद हम अच्छे से इसको हलाएंगे अच्छे से हलाना है सारा मसाला से इसमें जो हमने सबसे बहले लसन और आद्रक एड किया उसकी अच्छे से खिश्ब आएगी हमारी सब्ची में से उसका फ्लेवर बहुच जाता है प्लेवर आएगी झाल झाल सब्च को अच्छ से उलाने के बाद अब इसमें हम एड़ करेंगे हमारा त्यार किया हुआ मसाला सूखा दनिया और काली मिर्च पीसा हुआ जो मैं खुद पीसती हूँ एक चम्च कम से कम हम इसमें आड़ करेंगे हमारा यह मसाला अब हम इसको भी हला लेंगे अच्छ से अब हमारा यह मढगे हमारा इसमें आड़ में आड़ से बढ़ एको से तोटी पीस । अब हम इसमें पांच मिन्ट के लिए डक्कन दे देंगे पांच मिन्ट के बाद हम इसको खोल कर देखेंगे पांच मिन्ट के बाद हमारी सबजी देखो रैडी हो गई अब हमें हलकी पकी है हलकी कुछ नई भी पकी है इसको हला लेंगे अच्छे से सब्सक्राइब करें हलकी नहीं पकी है कच्छी है थोड़ी ची सब्सक्राइब हमारी अब है देख सकते हो हमने काट कर देख लिए अ अब हम इसमें एड़ कर देंगे हमारी हल्दी और मिर्च मसालों दोने इसको हम अच्छे से हला लेंगे हलके हाथ से हलाना है सब्सक्राइब को जादा जोर जोर से सब्सक्राइब को नहीं हलाना अब हमें इसमें सूखी मेती हमारी खुद की सकाई हुई शत पर वह एड़ करेंगे इसके खुश्बू बहुत अच्छे आदे सूखी मेती की और फ्लेवर भी बहुत चाहता है गाजरा लुमटर में अच्छे से हला लेंगे हाँ अच्छे सेहल आने के बाद हम इसको अच्छे सुखी में अच्छे सेहल आने के बाद हम इसको पर आह टापया लेंगे हाँ मुद टाक पायँ एक बदिए रख देंगे डखकन डालकर और पांच मिन्ट के लिए सिर्फ पांच मिन्ट के बाद इसको खोल कर देखेंगे हमारी सब्जी को बिल्कुर रैडी हो जाएगी हमारी सब्जी देख सदो इत्र डालकर जाएगी हमारी सब्जी के लिए सिर्फवाइब के लिए साथ-ख। हमारी सब्जी बिल्कुर रही है हमारी सब्जी इतनी टेस्टी है इतनी टेस्टी है कि आपको क्या पता हूं झालस्टी है को